Hello everyone, this is Shashank Singh and welcome back to my YouTube channel IAS Point best way of learning. Friends, जैसा कि मैंने कल NCERT class tenth economics chapter number fourth के क्वेश्चन आंसर के बारे में बताया था, तो कुछ जो भी क्वेश्चंस छूट गए थे कल, आज मैं उनका सॉल्यूशन आप लोगों को बताने जा रहा हूं। फ्रेंड्स, कोई नोट्स में लिखने के लिए रेडी हो जाइए और कॉपी और पेन लेकर के तैयार हो जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आठ, विदेश व्यापार विभिन्न देशों के बाजारों के एकीकरण में किस प्रकार मदद करता है? यहाँ दिए गए उदाहरण से भिन्न उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। सो फ्रेंड्स, इसका आंसर लिखिए। विदेश व्यापार विभिन्न देशों के बाजारों के एकीकरण में सहायता प्रदान करता है, क्योंकि सभी देश लगभग एक दूसरे पर निर्भर हो गए हैं। प्रत्येक देश को वस्तुओं तथा सेवाओं का आयात निर्यात करना पड़ता है। उदाहरण स्वरूप, यदि भारत किसी विशेष उत्पाद का उत्पादन करना चाहता है जिसके लिए भारत में कच्चा माल उपलब्ध नहीं है, तो उसे यह कच्चा माल किसी अन्य देश से मंगाना होगा। इसी प्रकार यदि भारत में अतिरेक, ब्रैकेट में लिख लीजिएगा surplus, S U R P L U S, गेहूं उपलब्ध है तो कोई भी अन्य देश भारत से गेहूं की मांग कर सकता है। ये हुआ आपके क्वेश्चन नंबर एट का आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, वैश्वीकरण भविष्य में जारी रहेगा। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि आज से बीस वर्ष बाद विश्व कैसा होगा? अपने उत्तर का कारण दीजिए। सो फ्रेंड्स, इसका आंसर लिखिए। यदि वैश्वीकरण भविष्य में जारी रहेगा तो इससे विश्व को बहुत लाभ होगा। यह लाभ इस प्रकार हो सकते हैं जो कि निम्नलिखित हैं। पहला, रोजगार में वृद्धि होगी तथा बेरोजगारी बिल्कुल नहीं बचेगी। दूसरा, कंपनियों को बढ़ती प्रतियोगिता से लाभ होगा तथा कुछ कंपनियों को संयुक्त साहस, ब्रैकेट में लिखिएगा joint venture, J O I N T V E N T U R E bracket close से भी लाभ होगा। तीसरा लिखिए, इससे श्रम संबंधी सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी एवं लोगों के जीवन स्तर में सुधार होगा। ये आपका क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर था। क्वेश्चन नंबर दस देखिए। क्वेश्चन नंबर दस आपका है, मान लीजिए कि आप दो लोगों को तर्क करते हुए पाते हैं। एक कह रहा है कि वैश्वीकरण ने हमारे देश के विकास को क्षति पहुंचाई है। दूसरा कह रहा है कि वैश्वीकरण ने भारत के विकास में सहायता की है। इन लोगों को आप कैसे जवाब देंगे? ठीक है, इसका आंसर लिखिए। पहला व्यक्ति जो कह रहा है कि वैश्वीकरण से वैश्वीकरण ने हमारे देश को क्षति पहुंचाई है, वो गलत है, क्योंकि वैश्वीकरण विकास के लिए बहुत आवश्यक है। वैश्वीकरण रोजगार का सृजन करता है तथा ग्राहकों को भी लाभ प्रदान करता है। इसके अतिरिक्त यह देश की अर्थव्यवस्था को अधिक प्रतियोगी बनाता है। अब लिखिए, दूसरा व्यक्ति जो कह रहा है कि वैश्वीकरण ने भारत के विकास में सहायता की है, बिल्कुल सही है, क्योंकि वैश्वीकरण के कारण बहुत सी राष्ट्रीय कंपनियां भारत आ रही हैं, जिससे रोजगार में वृद्धि हो रही है। इससे हमारे देश का विकास हो रहा है। ये आंसर आपका कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चलिए लिखिए। दो दशक पहले की तुलना में भारतीय खरीदारों के पास वस्तुओं के अधिक विकल्प हैं। यह यहां भरिएगा वैश्वीकरण की प्रक्रिया से नज़दीक से जुड़ा हुआ है। अनेक दूसरे देशों में उत्पादित वस्तुओं को भारत के बाजारों में बेचा जा रहा है। इसका अर्थ यह है कि अन्य देशों के साथ यहां रहेगा व्यापार बढ़ रहा है। इससे भी आगे भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा उत्पादित ब्रांडों की बढ़ती संख्या हम बाजारों में देखते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियां भारत में निवेश कर रही हैं क्योंकि यहां रहेगा भारत एक बड़ा बाजार है, जबकि बाजार में उपभोक्ताओं के लिए अधिक विकल्प इसलिए बढ़ते, अब इस ब्रैकेट में रहेगा उत्पादन और वैश्वीकरण यहां रहेगा के प्रभाव का अर्थ है उत्पादकों के बीच अधिकतम यहां रहेगा प्रतिस्पर्धा। यानी पहले खाली स्थान में रहेगा वैश्वीकरण, दूसरे रिक्त स्थान में रहेगा व्यापार, तीसरे में रहेगा भारत एक बड़ा बाजार है, चौथे में रहेगा उत्पादन, पांचवें में रहेगा वैश्वीकरण और छठे में रहेगा प्रतिस्पर्धा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अब यहां एक दूसरे को मिलाना है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां छोटे उत्पादकों से सस्ते दरों पर खरीदती हैं। क्या खरीदती हैं? इसका रहेगा बा, कपड़ा, जूते, चप्पल, खेल के सामान। कपड़ा, जूता, चप्पल, खेल के सामान। नेक्स्ट है आयात पर कर और छोटा कर और कोटा का उपयोग, व्यापार नियमन, ये आपका रहेगा या व्यापार अवरोधक। तीसरा है विदेशों में निवेश करने वाली भारतीय कंपनियां, ये आपका रहेगा टाटा मोटर्स, इंफोसिस, रैनबैक्सी। चौथा है आईटी ने सेवाओं के उत्पादन के प्रसार में सहायता की है, ये रहेगा कॉल सेंटर। पांचवा है अनेक बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने उत्पादन करने के लिए निवेश किया है, ये आपका रहेगा मोटर गाड़ियां।
क्वेश्चन नंबर तेरह है आपका, सही विकल्प का चयन कीजिए। ये क्वेश्चन आप लोग अपने मन से करिएगा, अगर नहीं आएगा तो मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं फिर इस क्वेश्चन का निराकरण आप लोगों को बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। कल हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, नए ज्ञान के साथ, नए चैप्टर में। तब तक के लिए आप सभी पढ़ते रहिए। Thank you so much.